तो कैसे आप लोग मैं ऐसा करता हूं बहुत अच्छे होंगे और हर्दी कंट्रेन में आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरा नामे विने सर्मा और मेरे चैनल पर न्यू आए चैनल को सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे क्यूंकि मैं इसी तरह का कॉंटेंट लाते रहता हूं और आप चाहिए तो मुझे इस्टाग्राम भी फोलो कर सकते हैं फेस्बुक फेस्वी फोलो कर लिजिएगा वहीं पर टूटर भी फोलो कर सकते हैं यह हमारा जो डिस्को है इसका एरिया फुरा दखेंगे तो यह यह चालिस फूडवाय 35 फूड है तो मैं आज इसका आपको इंटरियर डिजन दिखाने वाला हूं तो वीडियो को फूरा देखें तभी आपको समझ में आएगा तो मैं आपको वेक कामरा करके दिखाता हूं यहां पर देखेंगे हैं यह चोटा-चोटा टाइल साथ है इसका इसको तो मोजाई टाइल इसको टाइल सहम लोग बोलते हैं इसका लड़ी में पढ़ता आता है और यह जो देख पा रहे हैं यह मना प्योपी का है इसमे पेंड मारा काफी अच्छा फिनिसिंग है और यहां पर भी देखेंगे से इसी परकार से और उपर में देखेंगे तो यह म अर्च बढ़ाया है और यह काफी खुब्सूरत है और इसमें थोड़ा सा और भी काम बंकी है मेरा यह इत्री करने के लिए इसका भी लेदर फिनीशिंग है कि यहां से देखेंगे किलास लगाया हुआ है जो की काफी खुब्सूरत है और इसके साथ महां से मेरा दांस फ्लोरिंग यहां पर देखेंगे दो-दो इस्पिकर लगाया हुआ है जो कि यह 18 इंच का है यह 12 इंच का अगर जो कि जवियाल कंपनी का और यह जो बैनर है आपको मार्केट में जाएंगे तो तरह तरह का बैनर मिलता है तो वह आप उसे खरीज सकते हैं और इसको चिल के लेगा इसका जो बैनर का साइज है यहां 20 इंची लगता है इस पतार से इस पतार आपको मोर देना है जो की काफी खुश्रत दिखता है हर एक साल में बैनर मुटा मटी चेंज करना पड़ता है यहां पर देखेंगे लेदर खता लेदर के बाद यहां पर प्योपी का मेरा पेंट इस परकार से बिलेंग किया हुआ है जो कि केट्रिंग का देख पार है सिस्टम फ्राबोर लगा हुआ है इस कॉंटर की हाइट में बता दो यह मेरा तीस इंची पर है और पूरा यह रॉंट सेप में जो की काफी खुशूरत है और यहां बैक में देखेंगे तो वहां पे कि खुशा और शिचान परकार से बैग में लगाया हुआ है तो कि काफी खुशूरत दिखता है कि पर दिखेंग में भी इशी का हुआ है और शिलिच के उपार मेरा बूलु कलर का प्लेट में बारा हुआ है यहां पे शहां चीस पर और लंग तो अचरेद का में बत्त्ति जो कि एक पोल्ड बताब चील्ड होना चीए तांस करने बाद क्योंकि बहुत ज्यादा पाशीना आता है तो से यह तीन तीने सी दिया गया है और यहीं पर मैं आपको सिलिंग में दिखा दू सिलिंग देखेंगे तो काफी डिजैन में है तो यह मेरा टेक्चार में सिल्वर िस लिए घ्रक बना हुआ जो कि काफी खुबसूरत दिखता है और इसकी का बिखतें से जोकि का फूबसुरत धिलिए मैं को तो दिखा रहा है और इसमें देखेंगे तो टोटल मेरा 10 लाइट लगा हुआ है लाइट लगा हुआ है जो की काफी कुछार जलने के बाद दिखता है मैं आपको लाइट देखाने का भी कोशिश करूँगा एक दो त्री चार यहां पाज वहां पर प्रजेक्टर लगने का आए मैं चोलिए आपको अश्चार इसमें लगा सकते बाद में यहां पर यह देखेंगे इस्छीयाक बरदाशकियों की सब्लाइट और यह प्रेज़ आइमा मैं जैंड यहां और कलर है यह की अच्छा तेक्चर में है जो कि काफी खूब शुरत दिखता है टेक्चर में जैसे कि मैंने आपको पिछले डूडियो में दिखाया था यह बना गुजरात का है गांधी धाम हम लोग इसे बोटते हैं कि इसे टेक्षे देखेंगे तो यहां पर दिया गया है और प्लोरी काफी अच्छा है अधिसाओ चार सब्सक्राव लाणा जाए दिखना चाहिए इस्टा ला एस्टा की बैठने के लिए इसमें देखेंगे ये मेरा ढोलेगा लाइक लगाया हूँ और अग। और फुरा बहुत लगाया हुआ है और फुरा बहुत मेरा काम बचा हुआ है क्योंकि इसलीन टूटा हुआ है तो रिखेंगे पीछे में तो यहां पर प्रकार से मुजिक का फोटो लगाया गया है इसका पूरा अच्छी तर से मैंने किया है यहां पर भी देखेंगे इसी टेप से आप भी करवा सकते है और सबसे चीवाद जब महां पर आदो जांस करेगा कि यहां पर परसीशा मैंने किया दो-दो इसका जो कि और भी खुबसूरत दिखत settetran मैंने आपको दिखाया यह पोता अपको कमेंट करके जरू़ बता है खो अफो कि मांके अगर कोई सवाल हो ता प्रेंक करके पूच सकते हैं तो आपके कीतुरी में यह चाहीं स्वेस्तर्य में कजितना एंस बूडियों में तब-डियलें जया हिंवारत बंक्रें डहाथ झाल